चैल चौक में कॉंग्रेस पार्टी द्वारा एक संयुक्त कॉंफरेंस में दामोदर चोहान और संजु डोगरा द्वारा नामांकन वापिस लेने पर आभार प्रकट किया गया इस दोरान लाल सिंग कॉशल ने कहा पार्टी में दोनों नेताओं का मान सम्मान बरकरार रहेगा उन्होंने कहा कि पूर्व विधायक टेक्चन डोगरा का भी दिल से सम्मान करते हैं और इस बार कॉंग्रेस पार्टी नाचन में एक बार फिर से अपना पर्चम लहराएगी और प्रदेश में फिर से राजा वीरभदर सिंग के नित्रित्व में सरकार बनेगी वहीं दामोदर चोहान ने कहा कि उन्होंने मुख्य मंतरी वीरभदर सिंग के आदेश पर ही नामांकन करवाया था उन्होंने कहा कि पार्टी हाई कमान को टिकट के लिए राजा वीरभदर सिंग ने उनका नाम भेजा था जो की High Command वारा Congress Party में सक्रिय सदसिता ना होने के कारण उनका नाम सूची से काड दिया गया उन्होंने कहा कि नाम वापिस लेने से पूर्व मुख्य मंतरी राजा वीरभदर सिंग के आदेशा अनुसार ही नाम वापिस लिया गया है वो अपनी 15 वर्ष की तपस्या को दरकिनार कर कॉंग्रिस प्रत्याशी लाल सिंग कोशल के लिए आत्म समर्पन कर चुनाव में पार्टी की जीत के लिए काम करेंगे